गुड मॉनिंग गाइस मैं आपको बताने वाला हूँ एप्सन का कलर वाला जो प्रिंटर है 3110 ठीक है 3110 प्रिंटर है इसको मैं कैसे कनेक करना है कैसे इंस्टॉल करना अपने कम्प्यूटर या लैप्टॉप ने वो बताता हूँ आपके पास है तो ठीक है अगर नहीं है तो कैसे डाउनलोड करें तो यह है मॉडल प्रिंटर देखी देखिए यह हमारा प्रिंटर है कि इसका केबल और यहाँ पर चीज है इसको मैं ज्यादा डैपली नहीं दिखा रहा हूं और एक केबल आपका USB अला जो प्रिंटर से रहेगा वो आपके CPU में फीट रहेगा तो उसके बाद चलते हैं हम लोग यहां पे Google Chrome खोलता हूं मैं इंटरनेट करेक्ट रहना चाहिए आपके computer या laptop में उसके बाद देखें यहां पर Google खोल के मैं यहां पर सर्च करता हूं कोई भी प्रिंटर मॉड़र रहे आप नॉर्मली इसी तरीके से डाउनलोड करेंगे ठीक है मैं यहां पर लिखता हूं एप्शन एप्शन एल इकत्तीस दस दस प्रिंटर ड्राइबर ठीक है यह लिख के मैं इंटर करूंगा उसके बाद फर्स्ट वाला जो यहां पर एप्शन का जो ऑफिसियल साइट दीख रहे है यहां पर हम लोग क्लिक करेंगे उसके बाद देखते हैं क्या को रहे हैं यहां पर लिखा हुआ है एप्शन और यह प्रिंटर ड्राइबर ठीक है तो इसको मैं यहां पर करूंगा डाउनलोड सिंपल है ज्यादा कुछ नहीं है अगर आप से नहीं हो रहा है कुछ दिक्कात आ रहा है तो आप मेरे को कॉल कर सकते हो या कमेंड भी कर सकते हो ठीक है नंबर द यह डाउनलोडिंग भी आपके कंप्योटर आई मीन आपके इंटरनेट के स्पीड के हिसाब से होगा ठीक है जितना में आपका स्पीड दे रहा है इंटरनेट उसी आप से यह डाउनलोड होगा डाउनलोड होने के बाद इसको इंस्टॉल क्यासे करते वह होता हूंगा ठी भी रहे और वो color वाला रहे या black and white वाला रहे कोई सभी printer रहे या scanner भी हो सकता है simple खाली single वाला scanner जो आता है सिर्फ scan करने का काम आता है चाहे वो क्यों नहों ठीक है इसी तरीके से आपको driver download करना है और अगर आपका window 64 bit का है 64 bit का या 32 bit का है तो ठीक है यह सब आप लोग डाउनलोड कर सकते हो तो जस्ट यह downloading होने ही वाला है एप्सन का तो यह download हो गया इसके बाद मैं downloads खोलूंगा यह देखे डाउनलोड हो गया अब हम लोग डारेक्ट यहीं से इसको खोल सकते हैं यह देखे यहां पर open लिखा हुआ है तो फाइल फोल्डर मैं क्लिक करूंगा तो जहां पर यह download हुआ है वहाँ पर जाके open होगा यह और यह देखते हैं भी हम लोग मैं जूम कर रहा हूं आपके लिए universal printer driver 64 bit येस तो इसको मैं क्लिक करूंगा दोबर और नीचे यहां पर message आ चुका है run का मैं run कर देता हूं simply इसके बाद देखिए यहां पर run होना start हो गया है और यहां पर printer model दिखा रहा है देखिए action universal printer driver model तो यहां पर नहीं आया है ठीक है इसको कर देंगे ओके यहां आई agree accept फिर ओके नॉर्मली process कोई भी software application का ऐसा ही रहता है जैसे कि आप application वगेरा कोई यूज करते हो ना अपने mobile में बस वैसे ही next next करना रहता है अभी यहां पर message आया है यहां पर बता रहा है कि एक यहां थोड़ा से रीड कर लेता हूं क्या लिखा हुआ यहां पर अपने को नेटवर्क से कनेक्ट करना है वाइफाइ में या यूस्बी कनेक्शन तो मैं यूस्बी केबल के थू कर रहा हूं तो यूस्बी कने यहां पर सेलेक्ट रूँगा और ओके कर दूँगा ठीक है अब मुझे बोर है प्रिंटर एक बार बंद करके चालू करो या केब अब निकाल के बढ़ फिर से वापस लगाना हुआ जिससे वापिस डिटेक्ट करेगा कंप्यूटर की हाँ इसमें प्रॉपरली लगा हुए तो मैं के बाल एक बान निकाल दे तो यूस्बी के बल और फिर से लगा दूँगा ठीक है उसके बाद यहां से अ यहां पर लिका ह्गास ही मैं मैं प्र्टी में में क्लिक और यहां से क्या है यहां से हम अपर या से जस dollars करेंगे और good कर दिंगे तो इसमें मैसे जा रहा है इसको इग्णोर करें फिरहाल ओके अब प्रिंटर ड्राइवर डाला है या नहीं प्रॉपर अपने को कहां से चेक होगा हम कंट्रोल पैनल में जाएंगे कंट्रोल तो यहां पर ट्रोल पैनल का नहां आड़ा या हाड़ वैर में जाने के बाद यहां बेडिवुईंटर में जाने के बाद यहां पर नीचे ृप्स मे देखिए यह Xu तो इस तरह से यह डलेगा इंस्टॉल होगा और अधिकतर डाल जाता है यह मेरे सिस्टम में कुछ हुआ होगा प्रॉब्लम इसको राइट क्लिक करके आप इसमें सेट डिफाल्ट प्रिंटर करिएगा और इसको आप यूज कर सकते हो प्रिंटर को ठीक है अगर आपके में भ अलग से एक प्रॉपर वीडियो बनाए हूं कैसे सो लोगा प्रॉब्लम तो उसके लिए आप मेरे को वीडियो को देख सकते हो मेरा जाकर ठीक है तो इस तरह से डाउनलोड होगा एक बार मैं टेस्ट प्रिंट करता हूं प्रिंटर प्रॉपर्टीज में जाएंगे और टे करता हूं झाल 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 झाल